है what I have to be your question लेकर रहे हैं ये question अगोन अगर बोर्ट में आना होगा तो ये फोर मार्क साइब आ सकता है क्योंकि इस depression का लेवल ही अच्छा है अगर इसको फोर मार्क से कम में दिया जा तो इस question की बेजिती है थाना तो गाइस से यह हो गया इसका क्या है kी माल लेते हैं कि यहाँ पर जो आप जर्वर है उसकी आखें यहाँ पर यह आप सब की अब यह एक horizontal line है यह ठिक है अब एक point हम लेते हैं नीचे और एक point हम ले लेते हैं उपर ठिक ध्यान देंगे क्या कर रहा है क्या रहा है कि radius जो आ रहा है आप वो तो देखें अब of substance and angle alpha ठिक जो balloon का radius है वो सब्टेंट कर रहा है angle alpha तो देखें radius तो ऊपर भी है और radius नीचे भी आएगा ठिक तो अगर ऊपर आर है तो नीचे भी क्या हो जाएगा आर हो जाएगा अब आप देखें कि यहां से अगर आप इस point को मिला दें इस point को और यहां से इसको काटते हुए नहीं आना है इसको बाहर ही बाहर मतर टैंजेंट के तौर पर कि अधिक कुछ इस तरी के तरह है अधिक आप इकड़म स्केल से बनाएंगे इकड़म सिधा यह बनेगा तो कर रहा है यह आंगल आलफा बन रहा है कि यहां दूसरी बात यह कर रहा है करऊंडे अधिक्रोड और लावेशन और इस सेंटर का Messy सेंटर तो magical एंगल रहा है है elevation angle वह कितना अहां ऱ थेक आप देखार आप हब किझे है यहां से यहां तक होरिजॉननल से हेंटर अन्या अधर इस वाले पॉईंक्ट से लिखे करके और इसी आपny तो कह रहा है विधर के अबर दिखानी है R sin V cos alpha y 2 के तो चलिए इसको solve करते हैं सबसे पहले हम थोड़ा ग्णाल देता ताकि हमें समझ में आए यह है O मान लिजे इसको P तो इसको आप मान लिजे Q इसको आप A मान लिजे ठेक और इसको आप C मान लिजे ठेक है अब चलिए अब इसको solve करते कि किस त इन ट्राइंगल Q P O Q P O अब देखे यह पूरा एंगल आलफा था तो यहां से यहां से जितना O Q की दूरी है उतनारी तो A O की दूरी है इट मींस कि यह वाला जो एंगल हो जाएगा ने यह वाला एंगल यह इसके वज़े से दो हिस्सों में बट रहा है उपर वाला आलफा आलफा बाई 2 हो जा रहा है तो हम तो नीचे वालेटर आंगल के बात कर रहा है तो हम क्या लिखेंगे यहां अगर हम लिखेंगे साइन आलफा बाई 2 तो साइन का फॉर्मूला क्या होता है पर्पेंडिगुलर भाई हाइकोटैनस अब इस एंगल के सामने क्या है पर्पें पर्फवेंदिकलर क्या है ए तो हैं क्या लिख इसके लखते हैं कि नाम से लिखते हैं क्या लिख यहां से क्या हो जायेगा अगर हम इसको प्रस्ट मॉटिप्लाई कर लें हालकि एच्छे से पहले लिख लेता है sin alpha by 2 is equal to r by op तो op की value निकालने होगे तो यह क्या हो जाएगा इस तरफ लेखे आएगे तो op is equal to r यह नीचे चला जाएगा sin alpha by 2 तो इसको लिखेंगे r और 1 by sin alpha by 2 that is equal to cos alpha by 2 अब हम कहां पर आजाएगे अब हम दूसरे triangle में आजाएगे यानि इन triangle देखिए o p c ठीक है o p c triangle में आजाएगे o p c triangle में तो o p c triangle में हम आएगे उससे पहले हम क्या करेंगे center से height चाहिए था ठीक तो center से हम एक perpendicular draw कर देते हैं इस line पर ठीक तो यही height बता देगी जिसको हमने h माला था और इसी point को हम c माल लिये हैं हाना तो अगर हम देखे height यहां पर निकाला तो यहां क्या निकालने कि यहां पर क्या हैं साइन लेकिन यहां angle कौन सा है angle है बीटा ठीक तो sine बीटा इस इक्वल टू फॉर्मुला तो भी रहेगा इसी को हम आगे बढ़ा दे अगर तो क्या हो जाएगा तो आगे बढ़ा दे अगर तो क्या हो जाएगा sine beta is equal to height of center यानि edge और hypotenuse यानि op op की value कितना आया था r cos sec alpha by 2 ठीक है तो height is equal to height को आप यहीं पर रहने दीजे थिक हाइट को उसी साइट में रहा ने दिया है और इन दोनों का इज़र लिया करके multiply कर लिया तो क्या हो जाएगा sin बीटा इसका इज़र लिया करके multiply कर लिया तो क्या हो जाएगा dot r cosec alpha by 2 आप इसको merge करके आप थोड़ा सा अरेंज करके लिख लेंगे तो आर को पहले लिख लिए फिर साइन बीटा फिर cosec alpha by 2 यह क्या हो गया height of center हो गया तो उमीद है guys कि आप यह समझ गया होंगे अगर आपको screenshot लेना है तो मैं हट जा रहा हूं इतने last तक आपने वीडियो देखा इसके लिए बहुत बुद्धनेवाद आप ऐसे जुड़े रहिए और आपका प्यार समर्थन और आशिरवाद यह सारा मिलना चीए बहुत बु आपका इसाथ